आज जो ये तंत्र में आपको बता रहा हूँ ये बहुत ही प्राजीन है ये मैंने कामरतन करंथ से लिया है और इसमें जो है शनिक भी समय वेर्थ नहीं होता और आपका जो मनुरत है वो स्पष्ट हो जाता है यदि किसी भी तरह की परिशानी हो, कोई मनमुटाव हो, ग्रह कलेश हो तो इस प्रयोग को किया जा सकता है यदि आपकी प्रेमी का आपसे रूट गई हो या फिर आपके पती आपसे रूट गई हो तो भी इस प्रयोग को किया जा सकता है और ये इतना सटीक है कि पहले ही दिन से आपको असर दिखाना शुरू कर देता है बस आपको करना ये है कि जो भी समान इसमें लगेगा उसको पहले एकत्रित कर लीजे उसके बाद जो है इस प्रयोग को करना शुरू कियेगा तो देखते ही देखते जो भी साथ्ये होगा वो आपकी तरफ खिजा चलाएगा कर दो बसक करना शुरू कर दो पहा है चलाएगा टrifस कर दो आपकी तरफ वर ताना शुरू कर भी साथा और शुरू कर झालाफएगा झाल झाल इसे प्राचीन काल में पती को वश्मे करने के लिए प्रियोग में किया जाता था किन्तु इससे आप अपनी गल्फ्रेंड अपने बॉइफ्रेंड या किसी को भी अपने आधीन कर सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा एक भोजपत्र लाल रंकी इंक या फिर जो भी आपके पास पैन हो पैंसिलों उससे भी आप बना सकते हैं और एक सहतूत का पेड़ अगर ना हो तो आप किसी भी पेड़ के निजे इसको गाड़ सकते हैं आपको क्या करना है कि ये जो यंत्र आप देख रहे हैं इस यंत्र को भोजपत्र के उपर बना लीजिए बनाने का समय रहेगा सुबह 5 बजे से 8 बजे के बीच में इस समय पर आप इसको बना सकते हैं जब आप ये यंत्र बनाएं तो उस चीजों का ध्यान रखें जो की बहुत ही महत्वपून हैं अगर इन चीजों को आप देख कर इस यंत्र को बनाएंगे तो ये बहुत जल्दी सिद्ध हो जाएगा सबसे पहली बात कि जब आप इसका निर्मान करें तो आपका जो मुख है आपकी जो दिशा का निर्धरन आप करेंगे वो सूर्य की तरफ आपका मुख होना चाहिए और इसके बाद आप इसका निर्मान शुरू कर सकते हैं जब यंदर निर्मान आप शुरू करें तो उससे पहले सुनिश्चित करें कि आपका जो कमरा है या फिर आपकी जो गुफा है चंगल है जहां पर भी आप बना रहे हैं वहां पर आपके इलावा और कोई नहीं है अगर ऐसा कुछ होगा तो फिर इसमें बहुत दिक्कते आएंगी अगर आप अकेले हैं तो ये बहुत जल्दी सिद्ध हो जाएगा आप कोई ऐसा स्थान सुनिश्चित करें जहां पर कि सिर्फ आप हो एकांत में इसको बनाना है इसके बाद आपको क्या करना है कि अपना आसन जो है उसका चैन करना है आसन आपका लाल रंग का होना चाहिए उनी हो सकता है या सूती का हो सकता है या फिर जो सबसे सरवश्रेश्ट है वो है मिर्ग चर्म अगर उस पर बैठकर आपने कर लिया तो समझेए यह यहां पर आपने बनाए और वहां पर लग गया किन्तो आजकल मिर्ग चर्म मिलना बहुत मुश्किल है तो आप उनी आसन ले सकते हैं या फिर सूती का कोई वस्त्र ले सकते हैं तो उसका आसन बना लीजे आसन पर बैठने के बाद आपको तिलक लगाना है तिलक लगाने से अगर कोई विग्न आती है तो वो टल जाती है आपको क्या करना है कि यंद्र राज को कुछ मिठाई, कुछ धूब, दीपक ये सब दिखाने होते हैं तो जब यंद्र निर्मान करें तो आपके पास ये सारी चीज़े रखे होनी चाहिए इससे क्या होता है कि आपकी साधना में कोई विगने नहीं आप यदि आपको ये सारे प्रियोग कर लेते हैं, ये सारी चीज़े के तृत कर लेते हैं और उसके बाद यंद्र निर्मान करते हैं तो ये बहुत जल्दी आपको फल देगा आपको करना क्या है कि भोज पत्तर की उपर यह जो यंत्र आपको बताया गया है इसको बना लीजिए बनाने के बाद इसकी प्राणपतिष्ठा कीजिए और उसके बाद इसको किसी शेहतूत के पेड़ पर टांग दीजिए जैसे जैसे यह यंत्र हिलेगा वैसे वैसे आपका जो साध्य है वो आपके आधीन होता जाएगा उसमें वो तड़प पैद हो जाएगी आपके लिए और इसके बाद जो है बस वो आप ही किमाला जपेगा जब यंद्र डिमान पूरा हो जाए तो इसके बाद जो है आपको इसको किसी सहतूत के पेड़ पर टांग देना है यदि सहतूत का पेड़ आपके पास ना हो तो कोई भी आसा पेड़ जो हरा हो उसके नीचे घड़ा खो दिये और इसको वहाँ पर टांग दीजे जैसे जैसे हवास यह हिलेगा वैसे वैसे आपके साथ ही आपके प्रेमी में वो तड़प पैदा होगी और वो आपकी तरफ खिचा चलाएगा यदि एक दो दिन में कोई असर ना दिखे तो निराश ना हो ये जादू लगेगा और सो परतिशत लगेगा बस आपको थोड़ा सा धहरे रखते हुए इसको भूल जाएगे एक बार कीजिए और इसको भूल जाएगे लेकिन इसको याद रखिएगा अंधर ही अंदर आपको ऐसा लगना चाहिए कि हाँ वो जो आपने प्रोसेस किया था वो बैगराउंड में काम कर रहा है आपका ज ऐसा यदि आप करके चलते हैं तो इसका असर जो है बहुत ही शीगराती शीगरा आपको मिल जाएगा मैं तो ऐसे ऐसे लोग भी देखें जिनोंने ये यंतर बनाया था और पहले ही दिन से उनको असर दिखना शुरू हो गया तो उन पर काफी रिसर्च किया उनसे बहुत सा पर कमज ना रहा हो डाइग्राम साफ ना हो तो आप मेरी वैपसाइट सर्स्टॉप्स.com पर विजिट कर सकते हैं या फिर आप वाट्सप कर सकते हैं 999-284-1625 या पर पती डाइवोर्ज दे रहा हो या किसी भी तरह की कोई और समस्या हो अपनी कुंडलीनी बनवानी हो तो जो भी आप कॉल कीजिएगा 999-284-1625 पर अपनी डीटेल्स वाट्सप कीजिएगा तो मैं कि जो भी यह था सम्भव सहायत होगी हो कर दो कर दो कर दो कर दो